ਨਾ ਜੇ ਤਾਂ ਹਿੰਮਤ ਹੈਗੀ ਪੰਗੇ ਲੈਣ ਦੀ ਤਾਂ ਤਾਂ ਸੱਜਣ ਮੱਥੇ ਹੋ ਕੇ ਲਿਆ ਕਰੋ ਪੰਗੇ।
दिन 29 मई 2022 ये वो दिन था जिस दिन न केवल पंजाब बल्कि देश के बड़े सिंगर की गोली मार के हत्या कर दी गई। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि sidhu moosewala कौन थे, कैसे इन्होंने अपने कैरियर की शुरुआत की और सबसे अहम बात, कैसे इन्होंने करोड़ों दिलों पे राज किया। वेल तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको sidhu moosewala के बारे में हर एक बात बताने जा रहे हैं। दोस्तों, sidhu moosewala का जन्म 11 जून उन्नीस सौ तिरानवे में पंजाब के एक छोटे से गाँव मूसे में हुआ था, जो कि मनसा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। शुरुआत से ही ये पढ़ाई में काफी अच्छे थे, लेकिन साथ ही साथ इन्हें सिंगिंग का भी काफी शौक था। जब इनकी उम्र केवल पाँच साल थी तो इन्होंने गाना गाना शुरू कर दिया, लेकिन इनके माँ बाप चाहते थे कि ये पढ़ाई करे, लिहाजा इन्होंने माँ बाप के कहने के बाद गाना गाना कम कर दिया और जी जान लगा के पढ़ाई करने लगे। इन्होंने गुरु नानक देव इंजीनियरिंग कॉलेज लुधियाना से बीटेक किया और इनकी स्ट्रीम थी ट्रिपल ई। आपको बता दें कि इनका रियल नेम शुभदीप सिंह सिद्धू है, लेकिन क्योंकि ये अपने गाँव से काफी ज्यादा प्यार करते थे इसीलिए इन्होंने अपना टाइटल बदल के मूसेवाला रख लिया और इनका नाम हो गया sidhu moosewala. इसी नाम से आज इन्हें पूरी दुनिया जानती है। अगर इनके परिवार की बात करें तो इनके पिता का नाम भोला सिंह सिद्धू है, जो कि पहले इंडियन आर्मी में थे, लेकिन वहां काफी ज्यादा चोट लगने की वजह से इन्होंने आर्मी छोड़ दी और पंजाब पुलिस की नौकरी करने लगे। वहीं इनके माताजी का नाम करण कौर सिद्धू है। जब इनकी पढ़ाई पूरी हो गई तो इनका एक सपना था कि ये आगे चल के एक सिंगर बने, लेकिन इनके साथ सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि सिद्धू को गाना लिखना नहीं आता था। इन्होंने काफी कोशिश की कि कोई लेखक इनके लिए गाना लिख दे, लेकिन कोई भी गाना लिखने के लिए राजी नहीं हुआ। बड़ी मुश्किल से एक राइटर ने कई बार फोन करने के बाद इनका फोन उठाया और उस राइटर ने बोला कि मैं तेरे लिए गाना लिख देता हूँ, एक काम कर, तू मेरे गांव आ जा। बस इतना सुनना था कि सिद्धू ने अपनी बाइक उठाई और लेखक के गांव के लिए निकल पड़े। सिद्धू काफी खुश थे कि उन्हें आज पहला गाना मिलेगा जिसे वो गाएंगे। जैसे ही सिद्धू उनके गांव में पहुंचे उन्होंने राइटर को फोन किया। उन्होंने कहा कि मैं आपके गांव पहुंच चुका हूं और जरा बता दीजिए कि आपका घर कहाँ है। लेखक ने अपना घर बताने से मना कर दिया और सिद्धू से कहा कि तुम किसी और दिन आना, आज तुझे गाना नहीं दे पाऊंगा। ये सुन के सिद्धू को काफी दुख पहुंचा और ये खूब रोए। ये वही वक्त था जब सिद्धू ने तय कर लिया कि आज के बाद मैं किसी का लिखा हुआ गाना नहीं गाऊंगा। ये अपने घर आए और इन्होंने गाना लिखना शुरू किया। इन्होंने जो पहला गाना लिखा उसका नाम था लाइसेंस। लेकिन यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये था कि एक नए लड़के के लिखे हुए गाने को गाएगा कौन। खैर, काफी कोशिश करने के बाद इनके गाने को सिंगर निंजा गाने के लिए तैयार हो गए और ये गाना काफी अच्छा चला। वहीं इनका दूसरा गाना दीप जंडू ने गाया। ये गाना भी ठीक ठाक चला। सिद्धू के गाने ठीक ठाक चल रहे थे, लेकिन सिद्धू को कोई खास पहचान नहीं मिल पा रही थी क्योंकि सिद्धू पर्दे के पीछे गाना लिखा करते थे। इस बीच सिद्धू कनाडा चले गए। कनाडा पहुंच के इन्होंने कुछ गाने गाने शुरू किए, लेकिन इनकी कोई खास पहचान नहीं बन पाई। पैसे की कमी होने की वजह से इन्होंने कनाडा में होटल में काम करना शुरू कर दिया। एक दिन जब ये होटल में काम कर रहे थे तो इन्होंने देखा कि इनके दोस्त इनका ही गाना सुन रहे हैं, लेकिन उनके साथियों को ये नहीं पता था कि इस गाने को सिद्धू ने ही लिखा है। खैर, कुछ ही दिनों में इन्होंने होटल की नौकरी छोड़ दी और फुल टाइम सिंगर बन गए। इस बीच इन्होंने एक गाना गाया जिसका नाम था सो हाई। ये गाना काफी बड़ा हिट रहा और इस गाने के बाद लोग इन्हें पहचानने लगे। आपको बता दें कि इस गाने पे चार सौ मिलियन व्यूज आए। इस गाने ने इनकी पूरी जिंदगी बदल दी। दोस्तों अगर बात करें कंट्रोवर्सी के बारे में तो इनके ऊपर कई सारी कंट्रोवर्सी है, पर जो सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी है वो है करण औजला के साथ। आपको बता दें कि ये पहले सिद्धू मूसेवाले का दोस्त हुआ करते थे और इन्होंने साथ में कुछ गाने भी गाए थे, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद इन दोनों के बीच लड़ाई हो गई। दोस्तों आपको बता दें कि ड्रैग जो कि इतने बड़े रैपर हैं वो भी सिद्धू को इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं। दोस्तों अब तो सिद्धू हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन आपको बता दूं कि ये एक लाइव शो करने का 15 से 20 लाख रुपए लेते थे, वहीं एक म्यूजिक एल्बम के लिए 10 लाख रुपए तक लेते थे। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही।